नमस्कार, मैं पूजा यादव लेकर हाजिर हूं आपके लिए चंडीगढ़, हरियाणा, हिमाचल, पंजाब और देश दुनिया की कुछ बड़ी खबरें। चलिए नजर डालते हैं ताजा हेडलाइंस पर। चंडीगढ़ मोहाली से बड़ी खबर, कोरोना से 2 की जान गई। मंगलवार सुबह मोहाली जिले में कोरोना से 8वीं मौत हो गई है। SachinPilot समेत 3 मंत्री बर्खास्त, प्रदेश अध्यक्ष पद भी छीना गया। पंजाब में बाहर से आने वालों के लिए बड़ी राहत, अब 72 घंटे तक रहने वालों को नहीं होना पड़ेगा क्वारंटीन। हाईकोर्ट का बड़ा फैसला, अग्रिम जमानत असाधारण परिस्थितियों में ही मिलेगी। बिहार सरकार का बड़ा फैसला, 16 से 31 जुलाई तक पूरे प्रदेश में कंप्लीट लॉकडाउन। हरियाणा के 4 जिलों में कर्फ्यू लगाने पर चल रहा विचार, हरियाणा गृह मंत्री अनिल विज ने दिए संकेत। हरियाणा जिला के सोनीपत में केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री nitingadkari ने दिए हजारों करोड़ रुपए की सौगात। शाहबाद मारकंडा में पुलिस विभाग की नारकोटिक्स टीम ने 2 नशा तस्कर किए काबू। सोलन जिला का बीबीएन क्षेत्र बना कोरोना हब, एक साथ आए 69 पॉजिटिव मामले। हरियाणा को केंद्र की बड़ी सौगात, दिखाएंगे विस्तार से। अब खबरें विस्तार से।
चंडीगढ़ मोहाली से बड़ी खबर, कोरोना से 2 की जान गई। पीजीआई चंडीगढ़ में सेक्टर 6 के रहने वाले 65 वर्षीय के बुजुर्ग व्यक्ति ने मंगलवार दोपहर दम तोड़ दिया। चंडीगढ़ में कोरोना से यह 9वीं मौत है। राजस्थान में कांग्रेस में चल रहे घमासान के बीच उप मुख्यमंत्री SachinPilot सहित खाद्य मंत्री रमेश मीणा एवं पर्यटन मंत्री विश्वेंद्र सिंह को मंत्रिमंडल से निष्कासित कर दिया गया है। कांग्रेस प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने आज इस आशय की जानकारी देते हुए बताया कि पायलट को प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष पद से भी हटा दिया गया है। पंजाब में बाहर से आने वालों को बड़ी राहत, अब 72 घंटे तक रहने वालों को नहीं होना पड़ेगा क्वारंटाइन। पंजाब सरकार ने राज्य में बाहर से आने वालों को बड़ी राहत दी है। देश की राजधानी दिल्ली से सटे हरियाणा के 4 जिलों फरीदाबाद, गुड़गांव, झज्जर व सोनीपत में कोरोना का कहर रोकना सरकार के लिए किसी चुनौती से कम नहीं है। इसलिए एनसीआर से सटे इन 4 जिलों में स्थिति को देखकर अनिल विज ने कर्फ्यू लगाने के संकेत दिए हैं।
नहीं, जुर्माना तो एक डिटरेंट होता है। हमने 500 रुपये लगा रखा है और हम उसमें पूरी सख्ती से उसको लागू करेंगे।
केंद्रीय सड़क व परिवहन मंत्री nitingadkari द्वारा मंगलवार को हजारों करोड़ रुपए की रोड परियोजनाओं का शिलान्यास व उद्घाटन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किया गया। सोनीपत के लघु सचिवालय में सोनीपत के सांसद रमेश कौशिक की मौजूदगी में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सोनीपत को भी करीब 15,000 करोड़ की सौगात दी गई।
शाहबाद मारकंडा थाना क्षेत्र के अंतर्गत पुलिस विभाग की नारकोटिक्स टीम ने लाखों रुपए की 5 किलो अफीम और 75 किलो अन्य मादक पदार्थ की तस्करी कर रहे 2 तस्करों को गिरफ्तार किया है, जिनमें एक व्यक्ति गांव त्योड़ा तो दूसरा गांव छपरा निवासी है।
इनको जो है इनको रोककर इनकी चेकिंग हमने करी तो जो ट्रक की जो चेकिंग करी गई उसके अंदर हमें ये 5 किलो अफीम और 75 किलो डोडा पोस्त जो है वो हमने बरामद किया है। ये कमर्शियल क्वांटिटी में लाई करता है तो ये ज़्यादा संगीन जो सज़ा है इसमें रहेगी। इसके अलावा इन्होंने हमें नाम भी बताया कि एक संजीव है, वो भी गांव त्योड़ा का है, जिसने उनसे मंगवाया था ये जो नारकोटिक सब्सटेंस है, तो उसको भी हम जल्द हिरासत में लेंगे। जी।
कितनी कीमत होगी मैडम?
इसकी कीमत तो कितनी होगी?
करीब 10।
सोलन जिला का बीबीएन क्षेत्र कोरोना का हब बन चुका है। यहां पर आए दिन कोरोना के मामले आ रहे हैं। गत रात्रि आई जांच रिपोर्ट्स में 69 लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए, जिसमें से 59 एक ही कंपनी के कर्मचारी हैं।
ये बद्दी एरिया से जो कल 69 केसेस पॉजिटिव आए हैं, इसमें से 59 केसेस एक ही कंपनी के हैं और इस कंपनी का पहले भी एक पॉजिटिव आया था, तो उसके बाद हमने इनके स्टाफ को क्वारंटाइन एक जगह करा हुआ था और अब उसमें से ये पॉजिटिव आए हैं और इनको इलाज के लिए भी हम वहाँ पर ही उसको कोविड केयर सेंटर बना के इलाज भी इनका चलेगा। कोई ज़्यादा ये मिक्सिंग इनकी बाकी लोगों के साथ नहीं हुई है और 10वें दिन इनके सैंपल लिए जाएंगे।
अब तक के लिए इतना ही, फिर लौटूंगी आपके लिए देश प्रदेश की कुछ बड़ी ताजा खबरें लेकर। तब तक के लिए देखते रहिए Arth Parkash TV. ताजा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।